हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं website development in PHP। और आज के इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं फंक्शन इन PHP। पहले तो मैं आपको बता दूं कि फंक्शन इन PHP जो है ये दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। सोच लीजिए, एक होता है build in build in function और एक होता है यूज़र डिफाइंड फंक्शन। तो बिल्ड इन फंक्शन के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले नहीं है अभी, हम लोग यूज़र डिफाइंड फंक्शन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम लोग ये बात करना चाहेंगे कि फंक्शंस होता क्या है। तो मैं ऐसे कह सकता हूँ, a function is a block of statement that can be use repeatedly in a program. मतलब फंक्शन क्या होता है, ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट होता है जिसको हम लोग बार बार यूज कर सकते हैं अपना प्रोग्राम में। कैसे, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे PHP का टैग को ओपन कर लूँगा और यहाँ पे PHP का टैग को क्लोज कर लूँगा। और उसके बाद में हम लोगों को यहाँ हम लोगों को यहाँ पे एक फंक्शन बनाना है। तो फंक्शन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले फंक्शन की का यूज़ करना होता है इस प्रकार से। उसके बाद फंक्शन का नाम देना होता है, तो मैं यहाँ पे फंक्शन का नाम दे देता हूँ say hello and then bracket open close करना होता है, फिर कर्ली ब्रैकेट ओपन क्लोज करना पड़ता है, not square bracket, curly bracket, ठीक है। और इसके अंदर में मैं सिंपल यहाँ लिख देता हूँ इको एंड then यहाँ पे मैं बोलता हूँ वेलकम, वेलकम, वेलकम के बाद welcome friends, F R I E N D S friends, okay. अब ये तो हम लोगों ने एक फंक्शन बना लिया जिसका नाम है से हेलो। अब फंक्शन बहुत वीआईपी आदमी है, इसको बिना बुलाए ये नहीं काम करता है, इसको बुलाना पड़ता है। फंक्शन को बुलाएंगे कैसे, इसको बुलाने के लिए क्या करना पड़ेगा, फंक्शन का जो नाम होगा वो लिखेंगे और ब्रैकेट ओपन क्लोज कर देंगे, तो फंक्शन अब बात सुनेगा हमारा और काम करेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार बिना बुलाए मैं पहले फाइल को ओपन करता हूँ। देखिए अभी हम लोगों ने फंक्शन तो डिक्लेयर कर दिया, फंक्शन तो बना दिया, मगर अगर मैं अभी जाऊँ यहाँ पे ब्राउज़र में और यहाँ पे अगर इसको रन करूँ तो हम लोग को कुछ देखने को नहीं मिल रहा। देखिए ये जो मेरा फाइल है इसका नाम है fun dot P H P, जिसको मैंने ब्राउज़र में ओपन किया है, तो यहाँ पे कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि हम लोगों ने फंक्शन को बुलाया नहीं है। तो यहाँ पे फंक्शन का अगर यूज़ करना है तो फंक्शन को बुलाना होगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ से हेलो और उसके बाद यहाँ जाता हूँ और मैं यहाँ पे रन करता हूँ तो देखिए वेलकम फ्रेंड आ रहा है। अब बोलेंगे सर ये तो हम लोग डायरेक्ट भी लिख सकते थे, बट ऐसा मैंने फंक्शन इसलिए बनाया है क्योंकि मैंने आपको कहा कि फंक्शन का यूज़ हम लोग बार बार कर सकते हैं। मतलब कि से हेलो लिख दीजिए दस बार और दस बार इस फंक्शन के अंदर में लिखा हुआ कोड को आप एग्जीक्यूट करा दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। अच्छा, यहाँ पे एरर दिखाने का रीज़न ये है कि सर हम लोग बंद नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग को बंद करना पड़ेगा, यहाँ पे बंद करना पड़ेगा, ओह सॉरी, यहाँ पे इसको बंद करना पड़ेगा और यहाँ पे इसको बंद करना पड़ेगा। और अगर मैं यहाँ जाऊँ और उसके बाद मैं इसको रिफ्रेश कर दूँ तो देखिए welcome friend, welcome friend, welcome friend, जितना बार फंक्शन को हम लोगों ने कॉल किया है उतना बार फंक्शन हम लोगों का एक, मतलब फंक्शन के अंदर वाला कोड हम लोग का एग्जीक्यूट होगा।
ठीक है, बात समझ में आया होगा आप लोगों को। अब नेक्स्ट क्या समझना है हम लोग को, यहाँ पे हम लोग जाते हैं और इस फंक्शन में हम लोग अगर आर्गुमेंट लेना चाहते हैं, आर्गुमेंट क्या होता है, देखिए जैसे यहाँ पे welcome friend के जगह में मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं फंक्शन कॉल करूँ तो हर एक बंदे का नाम से welcome किया जाए, ठीक है। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे एक वेरिएबल देना होगा ना, जैसे कि वो बंदा का नाम लिखेंगे कहाँ पे हम लोग, मान लीजिए कि N A M E name, ये नेम नाम का वेरिएबल है, ये नेम नाम का क्या है, वेरिएबल है, जिसमें बंदा का अलग-अलग नाम होगा। जो बंदा के लिए मैं फंक्शन को कॉल करवाऊंगा उसका नंबर, उसका नाम मैं देना चाहूँगा। तो अब ये नाम कहाँ से जाएगा, तो उसके लिए ब्रैकेट ओपन क्लोज जो है ना, इसके अंदर में हम लोग आर्गुमेंट पास करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नेम। तो अब क्या होगा कि जब फंक्शन हम लोग कॉल करेंगे एट that time यहाँ पे हम लोग नाम देंगे। जैसे मैं यहाँ पे दे देता हूँ नाम, उसके बाद यहाँ पे मैं दूसरा नाम दे देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं तीसरा नाम दे देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं चौथा नाम दे देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे मैं पांचवा नाम दे देता हूँ। ओके, और एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे डॉट देता हूँ, डॉट एंड then bracket, यहाँ पे हम लोग एच आर टैग ले लेते हैं ताकि एक लाइन आ जाए, ठीक है। और अभी देखिए यहाँ पे जो हम लोगों ने नेम लिखा है it is a argument, और फंक्शन को कॉल करते समय ब्रैकेट ओपन के क्लोज के समय हम लोग क्या करते हैं, फिर वैल्यू पास कर देते हैं, ठीक है ना। जैसे कि अभी ये जो नेम नाम का वेरिएबल है जिसका हम लोग यहाँ अंदर यूज़ हो रहे हैं, जैसे ये पहले इसको हम लोग कॉल कर रहे हैं तो यहाँ पे वैल्यू जो हमारा सचिन है, यहाँ वैल्यू हमारा सानवी है, यहाँ वैल्यू हमारा अमित है, यहाँ वैल्यू हमारा सुमित है, यहाँ वैल्यू हमारा अनिल है। और जब हम लोग यहाँ पे जाएंगे ब्राउज़र में और इसको अगर हम लोग रिफ्रेश करेंगे तो देखिए welcome Sachin, welcome Sanvi, welcome Amit, welcome Sumit, welcome Anil, इस प्रकार से डिस्प्ले होगा। तो आपको समझ में आया होगा कि फंक्शन कैसे बनाया जाता है, फंक्शन को कैसे हम लोग कॉल करेंगे और ज़रूरत पड़ने पर हम लोग फंक्शन में आर्गुमेंट कैसे पास करेंगे, ठीक है। अब एक बहुत ही कॉमन सा और एक तो चीज़ मैं बता दूं आप लोगों को, जैसे php जो है एक लूजली टाइप लैंग्वेज है। PHP is a loosely type language का मतलब क्या होता है कि अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम लोगों को यहाँ पे इसका डाटा टाइप भी देना होता है। इसका क्या देना होता है, डाटा टाइप भी देना होता है। मान लीजिए कि मैं अगर इस सारा चीज़ को हटा देता हूँ थोड़ा देर के लिए, यहाँ मैं सारा चीज़ को हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं एक फंक्शन और बनाता हूँ और इस फंक्शन का मैं नाम देता हूँ ऐड नंबर, ऐड नंबर, और यहाँ ब्रैकेट ओपन क्लोज कर देता हूँ और फिर यहाँ पे ये स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पे क्या है कि मैं चाहता हूँ कि ये इंटीजर वैल्यू एक्सेप्ट करे। क्या वैल्यू एक्सेप्ट करे, इंटीजर वैल्यू ही एक्सेप्ट करे। तो उसके लिए मैं हम लोग php में भी डाटा टाइप दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे int and then यहाँ पे मैं एक वेरिएबल x लिख दे रहा हूँ और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे int और फिर एक वेरिएबल मैं यहाँ पे y रख दे रहा हूँ और उसके बाद में यहाँ पे मैं अगर इको करवाना चाहूँ, इको, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ x plus y, x plus y, इसको हम लोग इको करवा देंगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे कॉल करूँ फंक्शन को, क्या नाम है मेरा फंक्शन का, ऐड नंबर, और ब्रैकेट के अंदर में यहाँ पे देखिए मैं इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में पाँच लिख रहा हूँ और फिर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में पाँच लिख रहा हूँ। और आपको पता ही होगा अगर कोई वैल्यू को हम लोग इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में लिखते हैं then वो वैल्यू स्ट्रिंग हो जाता है। वो वैल्यू क्या हो जाता है, स्ट्रिंग हो जाता है, ठीक है, वो आपका आईएनटी नहीं रहता है। मगर अगर अभी मैं जाऊं और देखूं इसका आउटपुट कुछ दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, तो यहाँ पे तो ये ग्यारह दिखा दे रहा है। एक्चुअली में हो क्या रहा है, ये क्या होता है कि php जो है यहाँ से तो वैल्यू हम लोग पास कर रहे थे क्या, स्ट्रिंग, मगर जब यहाँ पे कैलकुलेशन का वक्त आया तब तक वो उसको कन्वर्ट कर दिया आईएनटी में अपने से, और वो मेरे को ग्यारह दिखा दिया। वो मेरे को क्या दिखा दिया, ग्यारह दिखा दिया। मतलब कि हम लोग यहाँ इस फंक्शन में डिक्लेयर तो किया है भैया, इस फंक्शन में हम लोग आईएनटी वैल्यू ही लेंगे, मतलब इंटीजर वैल्यू लेंगे, मगर हम लोग जब स्ट्रिंग वैल्यू पास कर रहे हैं तो भी वो एक्सेप्ट कर दे रहा है। मगर ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर हम लोग चाहते हैं तो उसके लिए फिर हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को यहाँ पे डिक्लेयर करना पड़ेगा कुछ चीज़। तो यहाँ मैं लिखूँगा डिक्लेयर, और डिक्लेयर के बाद ब्रैकेट ओपन क्लोज, और उसके बाद S T R I C strict types लेना होगा और इक्वल टू वन देना होगा, ठीक है। ऐसे अगर हम लोग दे देते हैं, इसका अगर हम लोग यूज़ करते हैं, तब देखिए यहाँ पे मेरे को ये दिखा रहा है एरर। देखिए accepted type I N T found, और यहाँ पे दिया हुआ स्ट्रिंग, जिसके कारण ये एरर आ रहा है। मतलब कि अब जो हम लोग यहाँ पे आर्गुमेंट में जो जो डाटा टाइप दिए हैं वही डाटा टाइप ये एक्सेप्ट करेगा, और दूसरा डाटा टाइप अगर हम लोग देने का कोशिश करेंगे तो वो मेरे को एरर दिखाएगा। मगर उसके लिए एक चीज़ है कि आपको ऊपर में इस प्रकार से strict type equal to one लिखना होगा। अब देखिए अगर यहाँ पे मैं इंटीजर ले लेता हूँ इलेवन और यहाँ मैं फाइव ले लेता हूँ, तो देखिए एरर चले गया हमारा, ठीक है ना। तो इस तरह से भी हम लोग कर सकते हैं। बात समझ में आया होगा <coughs> बात समझ में आया होगा आप लोगों को कि हम लोग डाटा टाइप हिसाब से भी दे सकते हैं। अच्छा, और एक चीज़ मैं आप लोग को बता दूं पहले, जैसे कि यही फंक्शन को मैं लेता हूं, फंक्शन और add number, add number bracket open close, और यहाँ पे मैं फ़िलहाल ए कॉमा बी ले लेता हूँ, ठीक है। अभी मैं इसका डाटा टाइप नहीं ले रहा हूँ जानबूझ के, क्योंकि मैं कुछ और बताना चाहता हूँ। उफ, और यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ रिटर्न, ठीक है, यहाँ पे फ़ंक्शन हम लोग बनाए रिटर्न, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ ए एंड प्लस और बी। उसके बाद में अब अगर मैं फ़ंक्शन को कॉल करूँगा, यहाँ पे जाता हूँ मैं और इस फ़ंक्शन को मैं कॉल करता हूँ ऐड नंबर, ठीक है। और मैं आप लोगों को फिर से ब्राउज़र वाला, एक मिनट, यहाँ पे हम लोग को पास करना पड़ेगा, पाँच और छः मैं दे देता हूँ। और अगर मैं यहाँ जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ तो देखिए यहाँ पे मेरे को आउटपुट कुछ भी नहीं दे रहा है। तो और एक चीज़ मैं बता दूँ कि जब भी हम लोग रिटर्न का यूज़ करते हैं तो return will return a value, return will return a value but it does not display, मतलब यहाँ पे ये डिस्प्ले नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे कोई हम लोग इको वगैरह यूज़ नहीं किया। अगर डिस्प्ले कराना चाहते हैं हम लोग इस चीज़ को तो यहाँ पे क्या करूँगा मैं एक वेरिएबल और ले लूँगा, उस वेरिएबल में इसका वैल्यू को मैं स्टोर करवा दूंगा, या तो डायरेक्ट भी प्रिंट करवा सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे कर रहा हूँ। और उसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे प्रिंट लिखूँगा और प्रिंट के बाद मैं यहाँ पे इसको प्रिंट कर दूंगा, इसको प्रिंट करवा दूंगा। तो अब जाके यहाँ पे मेरे को 11 देखने को मिलेगा, मतलब फंक्शन जो हम लोग को वैल्यू रिटर्न कर रहा है वो वैल्यू हम लोग इस प्रकार से डिस्प्ले करवा सकते हैं, ठीक है। तो रिटर्न भी समझ में आया होगा आपको, आ, आप लोगों को, ठीक है। अच्छा, अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पे आपको रिटर्न समझाया, तो अब क्या है कि अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ, एक मिनट, अगर मैं यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे मान लीजिए कि ऐड नंबर का जगह मैं एक फंक्शन बनाता हूँ सी ए एल सी, ठीक है, और यहाँ पे मैं प्लस का बजाय मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसको डिवाइड, और उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं इसको कॉल करता हूँ सी ए एल सी, ठीक है, और then यहाँ पे नंबर में पास करूँगा पाँच और दो, ठीक है, और यहाँ पे मैं वैल्यू नहीं दिखाऊंगा, मैं यहाँ पे V A R underscore D U M P dump, var dump वाला फंक्शन से इसका डाटा टाइप मैं दिखाऊंगा, ठीक है, इसका डाटा टाइप। और यहाँ पे भी हम लोग डाटा टाइप ले लेंगे I N T A और I N T I N T B, ठीक है। और उसके बाद अगर मैं यहाँ जाऊँ और एक बार मैं इसको रिफ़्रेश करूँ तो देखिए मेरे को क्या दे रहा है, फ्लोट दे रहा है। ये मेरे को क्या दे रहा है, फ्लोट दे रहा है यहाँ पे, जबकि हम लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं I N T, है ना। और उसके बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, आफ्टर कैलकुलेशन क्या हो जा रहा है कि जाहिर सा बात है कि वैल्यू जो आएगा वो मेरा को 2.5 में मिलेगा, तो 2.5 जो होता है फ्लोट होता है। मगर अगर हम लोग चाहे तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग रिटर्न टाइप जो है वो भी डिफाइन कर सकते हैं कि मेरे को इस रिटर्न टाइप का वैल्यू ही चाहिए, ठीक है, दूसरा रिटर्न टाइप का वैल्यू नहीं चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, अगर मैं यहाँ जाऊँ और इसके बाद यहाँ पे मैं अगर I N T लिख दूँ, यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, I N T, और उसके बाद यहाँ जाएंगे हम लोग और फिर अगर मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो देखिए अब वो पॉइंट वाला वैल्यू एक्सेप्ट नहीं कर रहा। मतलब मान लीजिए जो एप्लीकेशन में हम लोग काम कर रहे हैं वहाँ मेरे को पॉइंट नहीं चाहिए, पॉइंट आए भी तो पॉइंट नहीं चाहिए, होता है सिचुएशन बहुत बार बहुत कुछ बनाने समय आता है, ठीक है। तो उस जगह में हम लोग क्या करेंगे कि data type, return data type भी हम लोग को डिक्लेयर करना पड़ेगा कि भैया जब कोई वैल्यू वो रिटर्न करे तो php अपना हिसाब से हम लोग को डाटा टाइप में नहीं रिटर्न करे, हम लोग जो डाटा टाइप से चाहते हैं उसी डाटा टाइप का वैल्यू हम लोग को रिटर्न करे। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रिटर्न डाटा टाइप के लिए हम लोग इस प्रकार से डाटा टाइप दे सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे जो देंगे वही डाटा टाइप ये हमको रिटर्न कराएगा, ठीक है। बात समझ में आया होगा आप लोगों को, तो ठीक है। और ये क्लास अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो मेरे इस क्लास को, सॉरी, मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।